दोस्तो रिसेंटली शौमी ने अपना MI10S 5G स्मार्टफोन को चाइना में लांच कर दिया है और चाइना में इसके स्टार्टिंग प्राइज है 3,299 चैनिस युवान जोकी इंडिन कर्रेंसी में होता है 37,000 रुपीज दोस्तों बात करते हैं इस फोन के स्पेक्स के बारे में इस फोन में हमें 6.67 इंच का Full HD Plus AMOLED डिस्पेक्स देखने को मिलता है विद 120Hz refresh rate के साथ और डिस्प्ले के टॉप लेफ साइड पर पंच्ट होल डिस्प्ले के अंदर 20MP के सेलफी कैमरा देखने को मिलता है और इस फोन में इन डिस्प्ले फिंगर प्रिंट सेंसर भी देख 26GB expandable storage के साथ आता है दोस्तों रियर में quad camera setup देखने को मिलता है जा पर 108MP का primary sensor है with OIA support 13MP का ultrawide sensor है 2MP का macro sensor है और 2MP का depth sensor भी देखने को मिलता है दोस्तों इस फोन के connectivity के बात करें तो 5G connectivity देखने को मिलता है Wi-Fi 6 देखने को मिलता है Bluetooth 5.1 देखने को मिलता है और NFC भी देखने को मिलता है दोस्तों इस phone का temperature को control करने के लिए VC liquid cooling system का use किया गया है और इस phone में harman kardon के premium quality के speakers भी देखने को मिलता है जिसे phone का sound experience काफी अच्छा हो जाता है और ये phone 4780 mAh battery के साथ आता है with 33 watt pass charging support wire connection के साथ और 30 watt का wireless charging भी देखने को मिलता है दोस्तों बात करते है इस phone के pricing के बारे में बेस variant 8GB 120GB के pricing है 3,299 Chinese Yuan जो के इंडियन करेंसी में होता है 37,000 रुपीज और 8GB 256GB वाले variant की कीमत है 3,499 Chinese Yuan जो के इंडियन करेंसी में होता है 39,200 रुपीज और high end model 12GB plus 256GB की कीमत है 3,799 Chinese Yuan जो के इंडियन करेंसी में होता है 42,600 रुपीज दोस्तों अगर आपको वीडियो अ क्यार करें और सब्सक्राइब करें वाले चैनल को और बेल आइकन को हिट करना ना बूले एंड फाइनले थेंक्स फॉर वाचिंग